नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं चंडीगढ़ मेयर चुनाव के बारे में। ये चुनाव बहुत दिन से चर्चाओं में था, इसकी जो डेट थी वह फिक्स हुई थी कि 30 जनवरी को मेयर का चुनाव कराया जाएगा। इस मेयर के चुनाव में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने गठबंधन कर लिया था और उसके बाद देखा गया कि उनके गठबंधन के बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने अपना मेयर बनवा लिया, उन्हें यहाँ पर जीत मिल गई। लेकिन जैसे ही ये पूरे के पूरी स्थिति हुई उसके बाद यह पूरा मामला उठ करके पहुंच गया कोर्ट। पहले गया ये पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट और उसके बाद अब यह पहुंच गया है देश के Supreme Court में। अब Supreme Court में जब यह मामला चला तो अनेक बातें सामने, अनेक सबूत सामने आए, जिस दौरान हमारे मुख्य न्यायाधीश DY Chandrachud साहब ने कहा है कि यह लोकतंत्र की हत्या है और इसके बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, इस बात को ध्यान में रखा जाए। पर इन्होंने ऐसा क्यों कहा और मामला क्या रहा जिस वजह से यह पूरी की पूरी स्थिति बनी, हर एक पे नजर डालेंगे बहुत ज़्यादा अच्छे से। लेकिन फिलहाल स्थिति सबसे पहले यह हो गई है कि मामला सुनाते हुए जिस समय पूरी सुनवाई चल रही थी तो उस दौरान जो पीठासीन अधिकारी थे, जो मुख्य पीठासीन अधिकारी थे इस चुनाव के अंदर, उन्हें बहुत अधिक डांट पड़ रही है और उन्हें बोला गया है कि आप फरवरी में जो डेट है 16 या 17 तारीख को कोर्ट लगेगा तो आइएगा और आकर के अपनी तरफ से विचार प्रस्तुत कीजिएगा, क्योंकि हमें संदेह है आपके ऊपर कि आपने बहुत गड़बड़ी यहाँ पर की है। अब मामला क्या है, अनिल मसीह साहब हैं, यह वहां बैठे हुए थे, इन्होंने ही मतपत्रों को गिना। दरअसल जो मेयर वाला चुनाव था यह होता है बैलेट पे, ईवीएम नहीं लगती इसमें, छोटा चुनाव है, ईवीएम क्या ही लगाना और बहुत ईजी होता है मामले को टैकल कर लेना। लेकिन जो स्थिति सामने आई है वह आई है कि भारतीय जनता पार्टी ने इस चुनाव में धोखाधड़ी की है और धोखाधड़ी के माध्यम से सभी चीज़ों को निपटाया है। सबसे अधिक संदेह में जो आए हैं वह अनिल मसीह साहब ही आए हैं और अगर इनको दोषी पाया जाता है तो आने वाले समय में इनकी जो भी भविष्य में स्थिति होने वाली है वह बहुत अधिक गड़बड़ा सकती है और इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। यह भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक सेल के प्रमुख भी हैं वहाँ पे, तो इनकी वजह से कुछ ऐसे मामले सामने आए जो चिंताजनक है। समझते हैं हर एक चीज़ को, लेकिन उससे पहले एक प्रश्न जो आपसे प्री में पूछा जा सकता है, यदि इसका आंसर पहले ही पता है तो बस कमेंट कर दीजिए, नहीं पता तो वीडियो को अंत तक देखिए, मामला खास है और मेंस के लिए खास बिंदु बन गया आप लोग के लिए। इस प्रकार से यह पूरा का पूरा मामला इतना अधिक तेजी से news में आया है, चुनाव में गड़बड़ी की संभावना दिखाई जा रही है और दिखाया जा रहा है कि चुनाव भ्रष्ट रहा है और न्यायपालिका भी इसके लेकर के बहुत अधिक चिंतित है, तो प्रश्न बन सकता है, इसमें कोई दोरा नहीं है। देखिए, चुनाव जो था 30 जनवरी को संपन्न हुआ। मैं बता चुका हूं कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने गठबंधन कर लिया था, इनके विरुद्ध था भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट। किस किस के बीच चुनाव हुआ? भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ा था मनोज सोनकर ने और आम आदमी पार्टी के कुलदीप कुमार, यह दोनों आमने सामने थे इस चुनाव में। जिस दिन यह चुनाव हुआ, चुनाव के बाद हुई मतगणना। मतगणना का जो जिम्मेदारी दी गई थी वह दी गई थी साहब को, अनिल मसीह साहब को। अब जैसे ही रिजल्ट आया तो रिजल्ट में पता लगता है कि 16 वोट मिले हैं भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को, बारह वोट मिले हुए हैं आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट को। इसके अलावा सबसे बड़ी जो संदिग्ध स्थिति यहाँ पर थी वह थी आठ अलग वोटों की। यह जो आठ वोट हैं इनको दरअसल वहां पर इनवैलिड करार दे दिया गया कि यह वैलिड नहीं है, इनकी गिनती नहीं होगी, इनकी गणना नहीं की जाएगी। और इसको लेकर के पूरा इनका एक वीडियो वायरल हुआ, जिस जो इनका वीडियो है उस वीडियो में साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ये लगातार जो ballot papers हैं उनके साथ में छेड़छाड़ कर रहे हैं और बार बार यह कैमरे में भी देख रहे हैं और चेहरे पर डर भी दिखाई दे रहा है। और इनका यही वीडियो क्लिप जो था वह पहुंचा दिया गया है Supreme Court में और Supreme Court ने तब जाकर के इनको काफ़ी डांट फटकार लगाई है। मामले को लेकर के DY Chandrachud साहब ने जो पीठ बनाई थी, इनकी अध्यक्षता में पूरी सुनवाई हुई है। इन्होंने सबसे पहले जो याचिका थी वह सुनी है। याचिका लगाई गई थी कुलदीप कुमार के द्वारा, जो आम आदमी पार्टी के पार्षद हैं, इनके द्वारा ही पूरा मामला प्रस्तुत किया गया था। और दरअसल यह मामला पहले Supreme Court नहीं पहुंचा था, यह मामला पहले लेकर के गए थे पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में। पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में कुलदीप कुमार ने जाकर के कहा कि जी हमें बिल्कुल पूरी पूरी संभावना है कि चुनाव में गड़बड़ी हुई है। रीजन क्या है, क्योंकि सबकी आंखों में जो खटके हैं ये आठ वोट खटके हैं जो इनवैलिड करार दे दिए गए थे। इतनी बड़ी संख्या में अचानक से वोट्स का इनवैलिड हो जाना, जबकि हर एक व्यक्ति को पता है कि वोट किस प्रकार से डालना है, हर एक व्यक्ति यह जानता था कि आपको एक ही जगह पर स्टैंप लगानी है जो आपको उम्मीदवार है, सिंपल मामला है। वीडियो में ये देखने को आ रहा है कि अगर ऊपर किसी ने स्टैंप लगाई हुई है तो यह छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर नीचे स्टैंप लगी हुई है तो यह छेड़छाड़ ऊपर वाली तरफ कर रहे हैं, जिससे कि वोट इनवैलिड हो जा रहा है। ऐसा सीसीटीवी में सामने आया है। तो जो यह कुलदीप कुमार है पार्षद, इन्होंने पहले तो पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में पिटीशन लगाई। वहां पर इन्होंने कहा कि ज़रूरी है चुनाव में गड़बड़ी हुई है, इस वजह से आप फिर एक बार एक रिटायर्ड जस्टिस के निगरानी में चुनाव को संपन्न कराइए, दोबारा चुनाव होगा तो हमें पता लग जाएगा कि मामला क्या है। दरअसल पहले से ही आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को पता था कि हमारे पास कितने पार्षद हैं कि हम चुनाव जीत सकते हैं, इसी वजह से ही इन्होंने गठबंधन किया था। लेकिन गठबंधन के बावजूद जब ये हार गए तो पहले यहाँ पर तो उनको आपत्ति तभी हुई कि हम हार कैसे गए। फिर आठ इनवैलिड वोट वाली स्थिति और अधिक आंखों में खटकी, जिस वजह से इन्होंने मामले को उठा और कहा कि दोबारा चुनाव होने चाहिए, यह गड़बड़ वाली स्थिति है। और इनके द्वारा देखा गया है कि इन्होंने छेड़छाड़ भी की है। तो इन्होंने हर एक चीज़ जब देखी न्यायालय के अंदर, DY Chandrachud साहब ने पूरा मामला देखा, इन्होंने पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट को भी फटकार लगाई है कि तुम्हें मामले की सुनवाई करनी चाहिए थी, चीज़ों की तह तक जाना चाहिए था, पहले नहीं देखा गया। लेकिन ठीक है, हम देखते हैं इन्होंने अपने स्तर पर सारा मामला देखा, अनिल मसीह को भी फटकार लगाई है। इसके बाद में इन्होंने साफ साफ कहा है कि जो यह स्थिति सामने दिख रही है एक प्रकार से लोकतंत्र की हत्या के समान है और इस प्रकार की स्थिति देश में बर्दाश्त नहीं की जाएगी और लोकतंत्र की रक्षा के लिए हमें जो ठीक लगेगा हम वह हर एक चीज करेंगे, इसमें कोई दोराह नहीं है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो आने वाले समय में चंडीगढ़ नागरिक निकाय की सात फरवरी से बैठक होने वाली थी, अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी है। न्यायालय ने ही आदेश दिया है कि अब कोई भी बैठक चंडीगढ़ नागरिक निकाय के अंदर नहीं कराई जाएगी।
लोकतंत्र का आपने मजाक बनाया और लोकतंत्र की हत्या की है। जिस समय देखा गया सीसीटीवी में तो बार बार आप कैमरे में देख रहे हैं, आसपास भी देख रहे हैं कि कोई आ जा तो नहीं रहा है, और चिन्ह के साथ आपने छेड़छाड़ की है। जब कभी भी आप देख रहे हैं कि आपका जो कैंडिडेट है उसके सामने यदि स्टैंप नहीं है तो आपने वोट को इनवैलिड कर दिया है छेड़छाड़ करके, ताकि वह काउंट ना हो। इसके साथ ही इस पूरे मामले को सुनने के बाद में Supreme Court ने यह भी आदेश दिया है कि जो यह मेयर इलेक्शन हुआ है, इस मेयर इलेक्शन के जितने भी रिकॉर्ड है सभी रिकॉर्ड पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के रजिस्ट्रार जनरल के पास में जब्त करवा दिए जाए। हर एक चीज़ उन्होंने कहा है कि इस पूरे इलेक्शन में जितनी भी चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं उन सभी को यहाँ पर जब्त करवा दिया जाए, क्योंकि आगे की जो भी कार्रवाई होगी उन सभी के आधार पर होगी, उन्हें देखा जाना समझा जाएगा और उसके बाद ही हम लोग आगे यहाँ से बढ़ेंगे। इसमें मतपत्र और वीडियोग्राफी भी शामिल है। जितनी भी जगह पर सीसीटीवी लगे हुए थे, जो जो चीज़ें रिकॉर्ड हुई हैं, इन्होंने कहा है कि हर एक की क्लिप होनी चाहिए इसके अंदर, और जितने भी वोट पड़े हैं चाहे इनवैलिड वाले ही क्यों ना हो, हर एक बिल्कुल सुरक्षित स्थिति में यहाँ पर होने चाहिए और आगे की कार्रवाई इसके आधार पर ही हम लोग करेंगे। अनिल मसीह को बुला लिया है, कोर्ट में आदेश दे दिया गया कि आप कोर्ट में उपस्थित होइए और अपने द्वारा दिखाए गए इस व्यवहार के लिए आप जवाब दीजिए कोर्ट में आकर के कि ऐसा आपने क्यों ही किया है। तो यह पूरा का पूरा मामला हो गया। अब आने वाले समय में कार्रवाई पूरी होगी, क्योंकि जिस प्रकार का यह मेयर इलेक्शन हुआ है इसको तो अब रद्द कर दिया जाएगा। रद्द करने के बावजूद स्थिति देखी जाएगी कि कौन कितना दोषी है, वास्तव में मतपत्रों से छेड़छाड़ हुई है या फिर सीसीटीवी का ही एक मुद्दा बनाया जा रहा है, उसके आधार पर ही बेवजह चीज़ें उठाई जा रही हैं, क्योंकि आने वाले समय में लोकसभा चुनाव भी है और लोकसभा चुनाव में बहुत अधिक समय नहीं है। लेकिन दोनों ही स्थितियां हो सकती है। हो सकता है कि छेड़छाड़ हुई हो, भारतीय जनता पार्टी का जो उम्मीदवार है वह छेड़छाड़ से जीता हो, लेकिन यह भी संभावना है कि आने वाले लोकसभा चुनावों को प्रभावित करने के लिए इस प्रकार का एक एजेंडा तैयार किया जा रहा है। पर जो भी होगा, Supreme Court में मामला है, हर एक चीज़ देखी जानी समझी जरूर जाएगी और पता लगेगा कि दोषी कौन रहा। लेकिन चीज़ें डिले होंगी क्योंकि अभी लोकसभा चुनाव बहुत जल्द आने ही वाला है। इस मामले को देख करके क्या लगता है आप लोग को, आप अपने विचार कमेंट में जरूर बताएंगे। इसके साथ ही थोड़ी सी बात हम लोग कर लेते हैं मेयर या महापौर के बारे में। मेयर इंग्लिश में होता है, हिंदी में महापौर होता है। कौन होता है यह व्यक्ति? नगर निगम वाले शहर का पहला नागरिक होता है। जिस प्रकार से हमारे राष्ट्रपति भारत के पहले नागरिक होते हैं, ठीक उसी प्रकार से जो नगर निगम वाला शहर होता है वहां पर इनको प्रथम नागरिक माना जाता है, शहर के स्तर पर माना जाता है। ठीक है, इसके अलावा नगर निगम का पूरा प्रमुख होता है, यानी कि आपका जो एमसीडी होगा, एमसीडी के अंदर जितने भी निगम पार्षद चुने गए हैं, आप जितने समय तक महापौर के पद पे रहेंगे आप सबके हेड रहेंगे, और सबके हेड होने के कारण जो भी फैसले लिए जाएंगे, जो भी कार्रवाई लिए होंगी, वो सब आपके अकॉर्डिंग ही होगी। यह जो नगर निगम का गठन किया जाता है 10 लाख की आबादी वाले शहर में किया जाता है। मिनिमम इतनी आबादी शहर में होनी चाहिए। यदि शहर में इससे कम आबादी है तो नहीं होगा, इससे ऊपर है तो बिल्कुल व्यवस्था स्थापित की जा सकती है, संभावना है। हालांकि ये पूरी की पूरी व्यवस्था जो है, जो मानक है, यह मानक काफ़ी पहले के निर्धारित हैं और काफ़ी समय से हमने देखा कि परिसीमन वगैरह नहीं हुआ है, नए फैसले नहीं लिए गए, इसलिए बहुत सारे शहर अभी भी ऐसे हो गए हैं जहाँ पर हो गई है जनसंख्या 10 लाख से ऊपर, लेकिन उसके बावजूद उनके पास में नगर निगम नहीं है। हो सकता है कि इसमें आपका शहर भी शामिल हो।
तो इसका जो चुनाव होता है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि नगर निगम का चुनाव जो होता है पहले निगम पार्षदों के लिए होता है। पहले निगम पार्षद चुने जाते हैं, पार्षद मिलजुल करके पहुंचते हैं, फिर जब अपने क्षेत्र में कार्यस्थल पर पहुंचते हैं तो वहां पर यह सभी लोग अपने हिसाब से फैसला करते हैं कि किस व्यक्ति को चुना जाएगा पार्षद। और जनरली मतलब अलग अलग पार्टी अपने अपने उम्मीदवारों को खड़ा करती है, जिसके फेवर में सबसे अधिक पार्षद मतदान कर देते हैं, उसके बाद वह ही महापौर चुन लिया जाता है। हालांकि अवधि बहुत कम रहती है इसकी, वर्ष दर वर्ष बदलते रहते हैं, तो अलग अलग लोगों को मौका मिलता है पाँच साल की इस अवधि के दरमियान, जिसमें महिलाएं भी शामिल हैं, बाकी और लोग भी शामिल हैं, तो इसको इस प्रकार से परिवर्तित करते रहते हैं ताकि सबके पास जिम्मेदारियाँ आएँ और सब चीज़ों को समझे, जाने, कर समझ सकें। इतना क्लियर है। अगर इसके चुनावों की बात करें तो जो निगम पार्षद चुनाव होता है इसका संचालन किया जाता है राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा। ये बात आप सभी को ध्यान रखनी है कि जो हमारे मुख्य चुनाव होते हैं, चाहे हम लोग राष्ट्रपति की बात करें, चाहे हम लोग लोकसभा चुनावों की बात करें, राज्यसभा चुनावों की बात करें, यह इसके अलावा जो विधानसभा चुनाव हम लोग के होते हैं, यह सब कराए जाते हैं भारतीय निर्वाचन आयोग के द्वारा। लेकिन जो राज्य स्तर पर चुनाव होते हैं, जैसे कि निगम पार्षद का चुनाव हो गया या फिर पंचायत चुनाव हो गया, यह सभी आते हैं राज्य निर्वाचन आयोग के क्षेत्राधिकार में। कई कई बार ऐसा होता है कि नहीं पता होता, जब एग्जाम में चीज़ें पूछ ली जाती है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है, इस बात को खासतौर पर आपने याद रखना और बहुत ईजी याद रखना है। इस स्तर के अकॉर्डिंग आप लोग चीज़ों को फाइनलाइज भी कर सकते हैं। क्लियर है इतनी बात? यहाँ पर कोई आप लोग को डाउट नहीं होना चाहिए, यहाँ पर सभी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। तो और जो एक प्रश्न मैंने आप लोग को शुरुआत में दिखाया था कुछ इस प्रकार का था। अब आप लोग जल्दी से इस प्रश्न का आंसर तो कमेंट कर ही सकते हैं, क्योंकि ईजी है, इसमें कोई दिक्कत परेशान नहीं होनी चाहिए। मेंस के लिए भी इस टॉपिक को आप लोग तैयार कर सकते हैं कि एक छेड़छाड़ का मामला सामने आया है, उधर सब चीज़ें क्लियर हो गई थी, पर फिर भी न्यायालय एक विकल्प है होता है हमारे पास में, जहां पर आपको कोई भी आपत्ति है, कोई भी समस्या है, तो आप विषय आकर के उठा सकते हैं न्यायपालिका में। बाकी जो भी जांच होगी, जो भी निर्णय होगा, न्यायपालिका अंतिम रूप से वह पारित कर देगा। चीज़ें इतनी क्लियर हैं सभी आप लोग को। तो सेशन पसंद आए तो बाकी साथियों तक जरूर शेयर करना है, वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना है, इस बात के लिए भी आपको ध्यान रखना है। हाँ, प्रश्न का आंसर चाहिए होगा आप लोग को तो देखिए आप लोग की स्क्रीन पर है। उम्मीद करता हूँ कि आंसर सही रहा होगा। हम लोग अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे फिर कुछ नई बातों के साथ। तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.